हेलो दोस्तो मैं विनोद दूबे आप सबका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल वी एस दूबे ब्लॉग्स में दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो आज मैं आप लोगों को प्रकृति का ऐसा एक स्वरूप दिखाना चाहता हूँ जिसे देखकर लोगों को सुक और सांती मिलती है और मैं इस समय मुंबई के टिटवाला स्थान से ये सारी चीजे आप लोगों को दिखा रहा हूँ यहाँ पर एक सिव मंदिर है उस सिव मंदिर का दिख आप लोगों से सेर करना चाहता हूँ और दोस्तो यहाँ पर आने के बाद इंसान को बहुत ही सांती और सुकुन मिलता है ये अस्थान बहुत ही सांतर है अब यहाँ पर कुछ कृतियां बनी हुई है जिसे देखकर मन को अच्छा लगता है यहाँ पर कुछ कृतियां आद्भूत बनी हुई है जो कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कुछ मेरे दोस्त पहुँच नहीं सकते इस अस्थान पर इसलिए यह वीडियो मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जिससे की वो देख सके इस अस्थान की बहुत पिसेस्ता है दोस्तों यहाँ पर देखिए एक कृति बनाई गई है जिसमें की एक गाय है और एक बच्छडा है और सामने की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर एक कृति में दो बैल बनाये गए है दोस्तों अगर आप लोगों को मौका मिले तो इस स्थान पर जरूर आईए और यहाँ पर देखेंगे आप दोस्तों तो संकर भग्वान की एक कृति बनाई गई है जिसकी उचाई जो है कमसकम 30 से 35 फीट उचा है यह यह देखिए दोस्तों और यहाँ पर सामने की तरफ एक नदी है नदी का लुप्त उठाते हुए कुछ अपने ही दोस्त हैं और इस नदी की तरफ हम लोग चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं कुछ लोग यहाँ पर मचलिया पकड़ते हुए देख रहे हैं देख सकते हैं दोस्तों चलते हैं और इनसे कुछ बाते करते हैं हेलो दोस्तों आप लोग यहाँ पर मचलिया पकड़ रहे हैं आप लोगों को कैसा लग रहा है दोस्तों लगता है यह कुछ ज्यादा ही वीजी है और यह जवाब नहीं दे रहे हैं तो दोस्तों यह अपने काम में ब्यस्त हैं तो इनको डिस्टर्ब ना किया जाए और आपको मैं यहाँ का द्रिश्य दिखाता हूं कर दोस्ता हूं